नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे यूरिन संबंधित यानी कि पेशाब संबंधित मल्टीपल परेशानी के बारे में। अगर आपको यूरिन बार बार होती हो, यूरिन में जलन आ रही हो, बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल देखने को मिल रही हो, किडनी में दर्द हो या किडनी स्टोन होने की परेशानी हो, इन तमाम परेशानी के लिए आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। और ऐसी कौन सी homeopathic medicine है जिसका प्रयोग करके आप अपनी यूरिन, किडनी, इन तमाम संबंधित परेशानियों को ठीक कर सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं जो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम है या जो उस, अ, हिंदी में जैसे उत्सर्जन तंत्र बोलते हैं, इनमें बार-बार जो परेशानियां आती हैं वो किन कारणों से आ सकती हैं। दोस्तों आपको, अ, फ्रीक्वेंट urine infection होने के चांसेस हो सकते हैं, मीन्स आपको बार-बार आपके पेशाब में इन्फेक्शन हो रहा हो, आपको सिस्टाइटिस की कंडीशन हो, आपको री-, अ, जो रीनल यानी कि जो किडनी है उसमें स्टोन बनने की टेंडेंसी बार-बार हो, आपकी किडनी में सूजन हो सकती है, आपके नेफ्रॉन्स में सूजन जैसे हाइड्रोनेफ्रोसिस बोलते हैं हो सकती है। इसके अलावा आपको प्रोस्टेट इशू हो सकता है। तो ये कुछ ऐसे मेन कारण हैं, अगर आपको ये चीज़ें बार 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 होती रहती है तो जो आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम है, जो आपके शरीर का वेस्ट प्रोडक्ट निकालने वाला सिस्टम है, वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो जाता है और धीरे धीरे आपकी किडनी पे इसका बहुत बुरा प्रभाव पड़ना शुरू हो जाता है। तो हमें क्या करना है कि सबसे पहले हमें अपने causes पे ध्यान देना है। अगर आपको urine infection बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो रहा है तो कोशिश करें आप पानी की मात्रा ज़रूरत से ज़्यादा रखें, एटलीस्ट थ्री प्लस लीटर आपको पीना ही पीना है। जो लोग बहुत प्रोन होते हैं urine infection के लिए, अपना शुगर हमेशा मेज़र करके रखें कि आपका शुगर, शुगर फ्लैक्चुएशन तो नहीं हो रहा है, क्योंकि शुगर पेशेंट में urine infection होने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं, क्योंकि उनके बॉडी में जो ब्लड शुगर लेवल ज़्यादा होता है तो यूरिन में भी शुगर लेवल उनका बढ़े हुआ आता है। और यू-, जो, अ, यूरिन एक ऐसा मीडियम है, अगर उसके अंदर शुगर मिल रही है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने की सब, चांसेस सबसे ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको किडनी स्टोन बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं तो आपको इस केस में भी पानी की मात्रा अच्छी रखनी है। आपको अपना कैल्शियम और यूरिक एसिड का चेकअप ज़रूर करा के रखना है कि कहीं इनकी मात्रा ज़रूरत से ज़्यादा तो नहीं है और ये आपके, अ, किडनी में आके स्टोर तो नहीं हो रही है। इसके अलावा जो पॉसिबल causes थे जिसमें से प्रोस्टेट था, सिस्टाइटिस था। सिस्टाइटिस यानी कि ब्लैडर में सूजन होने की भी जो कॉज होता है वो है फ्रीक्वेंट urine infection. अगर आपको बार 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 urine infection होता है तो आपके ब्लैडर में सूजन आ सकती है, जिसके फलस्वरूप आपके जो ब्लैडर में सूज, अ, आपको जो यूरिन है एक बार में नहीं निकलती, इवैक्यूएट नहीं होती, थोड़ी बची रह जाती है, जिसे पोस्ट, अ, रेसिड्यू बोलते हैं, पोस्ट वॉइडल रेसिड्यू बेसिकली बोलते हैं कि आपका यूरिन बचा रह रहा है और आप थोड़ी देर बाद फिर से महसूस करते हैं कि आपको यूरिन लगी है और आपको पास करने जाना है। इसके अलावा ये सेम सिम्टम आपको प्रोस्टेट केस में भी देखने को मिल सकता है। प्रोस्टेट में because of prostate enlargement, prostate एक मेल ग्लैंड है जो यूरेथ्रल के साइड में कंप्रेशन कॉज करने लगता है और आपको यूरिन में दिक्कत आती है, यूरिन ड्रिप ड्रिप करके आती है, एक बार में क्लियरेंस नहीं होता, थोड़ी देर बाद यूरिन वापस लग जाती है। तो ये सारे केसेस आपको देखने को मिल सकते हैं अगर आपका एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है तो। तो सबसे पहले आप इनके कारणों पे फोकस करें, उस पर देखें कि किन कारणों की वजह से हो रहा है और उस पर वर्क करें ताकि आपकी ये परेशानी ठीक हो। अदरवाइज़ बहुत लंबे समय तक ये परेशानी अगर आपके शरीर में बनी रहती हैं तो ये आपके किडनी के ऊपर बहुत ही बुरा प्रभाव डाल सकती हैं। अब हम बात करते हैं homeopathic medicine के बारे में। आज दोस्तों मैं आपको एक सिरप बताऊंगी होम्योपैथी का जो एक बहुत ही अच्छा काम करता है मल्टीपल इश्यूज़ पे जो आपके एक्सक्रीटरी सिस्टम से रिलेटेड हैं। अगर आपको बार बार किडनी स्टोन होने के चांसेस रहते हैं, आपको किडनी साइड में दर्द बना रहता है, आपको सिस्टाइटिस यानी कि ब्लैडर में सूजन होने की पॉसिबिलिटी अगर रहती है, इसके अलावा आपको प्रोस्टेट का इशू है, यूरिन में बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है, यूरिनरी इन्फेक्शन बार बार होता है, तो आप इस सिरप का ज़रूर प्रयोग करें, बहुत ही अच्छा काम करती है। मेरे maximum prostate patient, urinary infection के पेशेंट को मैं ये रिकमेंड करती हूँ और इसका बहुत ही अच्छा you know result देखने को मिलता है। आपको लेना है मेडिसिन कंपनी का रिनोकॉल सिरप, बहुत ही इजीली आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे मिल जाएगा, आप जाके इसको देख परचेज कर सकते हैं। अगर आपको यूरिन संबंधित परेशानी है तो इसका सेवन करें। इसको आपको लेना कैसे है, फाइव एम एल आपको दिन में तीन बार लेना है अगर आपको बहुत सीवियर symptoms आ रहे हैं तो, और अगर आपको बहुत लंबे समय से है और एक स्टेबल कंडीशन में ये चीज़ बनी हुई है तो सुबह शाम आप फाइव एम एल आप ले सकते हैं। और इसको अगर अगर एक्यूट कंडीशन में हुआ है, मतलब अभी रिसेंटली आपको urine infection हुआ है तो हफ्ते भर या दस दिन लेकर आप बंद कर दें। अदरवाइज़ अगर आप बहुत लंबे समय से अपने किडनी या रीनल संबंधित परेशानियों से ग्रसित हैं तो इसको कम से कम दो से तीन महीने प्रयोग करके बंद करें। आपके किडनी संबंधित तमाम परेशानियों को ठीक करने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। तो दोस्तों इसमें क्या क्या ऐसे मेडिसिन पड़ी हैं जो आपके इन यूरिनरी इश्यूज़ में काम करती है। दोस्तों इसके अंदर बर्बेरिस वल्गेरिस पड़ी है, सारसापेरिला पड़ी है, चिमाफिला पड़ी है, सबाल पेंटार्गन पड़ी है, हेलोनियस पड़ी है। ऐसी इंपॉर्टेंट मेडिकेशन इसमें डाली गई हैं जो आपके यूरिनरी कंप्लेंट्स को, आपके एक्सक्रीटरी सिस्टम के ऊपर ये बहुत ही अच्छा काम करती है और इसके बहुत ही प्रूवन रिजल्ट देखने को मिले, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट देखने को मिला है। अगर आप बच्चों को दोस्तों ये दे रहे हैं, मैं ये बताना भूल गई कि अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो इसलिए आपको क्वान्टिटी हाफ कर देनी है। लगभग दस साल से अगर छोटे बच्चे हैं तो उनको दो एम एल देना है इंस्टीड ऑफ फाइव एम एल, और सुबह शाम दें अगर लंबे समय से बच्चे ग्रसित हैं। और अगर एक्यूटली ऐसा हुआ है तो दो एम एल दिन में तीन बार देकर हफ्ते भर से दस दिन देकर जब परेशानी कंप्लीटली सबसाइड कर जाए तो आप इसको बंद कर सकते हैं। बात कर लेते हैं इसके प्राइसिंग की। दोस्तों ये मात्र एक सौ दस रुपये की मिलती है इसकी जो 125 ml की बॉटल है, अगर आप बड़ी बॉटल लेते हैं तो थोड़ी एक्सपेंसिव होगी, अदर दो सौ या ढाई सौ रुपये में मिलती है, जो 450 फिफ्टी एम एल यानी कि हाफ लीटर की बॉटल में आती है। अदरवाइज छोटी बॉटल जो 125 वाली है वो एक सौ दस रुपये में आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे मिल जाएगी। आप इजीली जाके इनको लें। अगर आपको यूरिनरी कंप्लेन है तो प्लीज़ इसको लेना शुरू करें, ये आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हुई इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.